सो हे गाइस, आज हम लोग देखने वाले हैं क्लास एट के इंग्लिश के चैप्टर नाइन जो कि है the great stone face one. यहाँ पर हमें बताया गया है कि अगर आप किसी पहाड़ की चोटी को थोड़ी दूरी पर से देखते हो तो आपको देखने में लग सकता है कि वो किसी इंसान की तरह दिख रहा हो, किसी जानवर की तरह या किसी और चीज़ की तरह। तो लोग क्या करते हैं मेनली कि उससे कोई कहानी सा जोड़ देते हैं इन सब चीज़ों से। तो एक कहानी बताया गया कि एक घाटी था, उसमें एक गाँव था, ठीक है। उस गांव से जो कुछ पहाड़ दिखते थे उसमें से एक पहाड़ जो था वो देखने में लगता था कि मानो उसके ऊपर किसी इंसान का चेहरा बना हुआ है। तो लोगों ने उससे एक कहानी जोड़ दिया कि हो सकता है कि फ्यूचर में उसी चेहरे की तरह दिखने वाला कोई इंसान मिल जाए या कोई इंसान मतलब दिख जाए। तो कुछ जो भविष्यवाणी रहती है लोगों की वो सच हो जाती है, कुछ नहीं होती है। तो आइए देखते हैं कि ये वाला सच हुआ कि नहीं। तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं अर्नेस्ट के बारे में। तो जो अर्नेस्ट और उसकी जो माँ रहती है वो दोनों ही दोपहर के वक्त में अपने एक छोटे से घर में जो कॉटेज रहता है उसके दरवाजे के पास बैठे रहते हैं। वहाँ से वो लोग जो थे उस ग्रेट स्टोन फेस को देख रहे होते हैं जो कि देखने में मानो किसी इंसान के चेहरे की तरह दिखता हो। वो लोग जो है बैठकर कुछ बातें कर रहे थे। उस जगह पर रहने वाले जितने भी लोग थे वो सभी उस ग्रेट स्टोन फेस के बारे में जानते थे, मतलब सभी ने उसको देखा हुआ था। लेकिन जो ग्रेट स्टोन फेस था वो रियली में किसी का चेहरा नहीं था, बल्कि वो एक नेचर का वर्क था। मतलब कि अगर आप उसी पहाड़ के नज़दीक जाते तो आपको पता चल जाता कि उसके वो पत्थर जो है वो इस ढंग से बिखरे हुए थे कि उसी पत्थर को दूर से देखने में ना आपको लगता था कि मानो वो किसी इंसान का चेहरा या किसी जानवर की तरह या फिर किसी और चीज़ की तरह। तो एक नेचर का वर्क था। तो यहाँ पर जो है वो लड़का रहता है, उसको देख रहा होता है उस ग्रेट स्टोन फेस को, और उसको अचानक से लगता है कि मानो उस फेस ने इसको देखकर हंसा हो। तो अपनी माँ से कहता है कि माँ देखो उस जो ये कितना मतलब दयालु दिखता है ये चेहरा देखने में, काश ये इंसान रियली में होता और मैं इससे मिल पाता, क्योंकि ये इंसान देखने में इतना दयालु है तो अगर मैं इससे बात करता तो इसकी बातें कितनी अच्छी होती। तो ये बस विश कर रहा होता है काश उसे इसकी तरह दिखने वाला जो है कोई इंसान मिलता तो उसको मैं जो है बहुत प्यार करता। तभी उसकी माँ बोलती है कि देखो एक भविष्यवाणी जो है बहुत पहले की गई थी। तो बच्चा बोलता है किस तरीके की भविष्यवाणी? तो उसकी माँ बोलती है कि जब मैं तुमसे भी छोटी थी तो मेरी माँ ने मुझे बताया था कि इस ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखने वाला कोई इंसान इसी गांव से आएगा, मतलब इसी गांव का कोई इंसान इसकी तरह दिखेगा। अब जो है बच्चा बहुत खुश हो जाता है। फिर उसकी माँ बोलती है कि देखो वो जो इंसान रहेगा बहुत महान होगा, बहुत सिंपल होगा, नहीं होता बहुत दयालु होगा। अब वो बच्चा जो है ये विश कर रहा होता है काश जो है वो इंसान जल्दी मिल जाए, मतलब कि ऐसा ना कि उस इंसान का आने में बहुत ज़्यादा समय लग जाए और ये बच्चा भी तब तक बूढ़ा होकर मर जाए। तब उसकी माँ से बोलता है क्या मैं उस वक्त तक ज़िंदा रह पाऊँगा? तो उसकी माँ बोलती है हाँ ज़रूर, तुम जो है उस इंसान को ज़रूर देख पाओगे। मतलब उसकी माँ उसको करेज दे रही होती है, साहस दे रही होती है कि हाँ तुम देख पाओगे। अर्नेस्ट जो है ये सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। इसी तरह जो है हर दिन गुजरता रहता, वो घंटों बैठकर उस ग्रेट स्टोन फेस को देखता, अपनी माँ की जितनी हो सके उतनी ज़्यादा मदद किया करता। इस तरह वो जो छोटा सा बच्चा जो कि बहुत ही खुश रहता था और बहुत ही थॉटफुल बच्चा था, वो अब बड़ा होकर एक बहुत ही शांत और एक अच्छा इंसान बन गया रहता है।
अर्नेस्ट जो था उसके कोई भी टीचर नहीं थे, लेकिन वो जो है ग्रेट स्टोन फेस को अपना टीचर मानता था। वो घंटों बैठ कर उसको देखा करता था, उसके बारे में सोचता था और जब उसको मतलब हर दिन बैठ कर उसको इतना देर देखता कि जब तक कि उसको ऐसा फील ना आ जाए कि उस ग्रेट स्टोन फेस ने उसको पहचान लिया है और उसको देखकर वो हंस रहा है। मतलब कि अभी भी बहुत मासूम था, उसको ऐसा लगता था कि मानो वो जो ग्रेट स्टोन फेस है उसको देखकर हंस रहा है, उसको करेज दे रहा है। और इसी तरह जो अर्नेस्ट था वो हर दिन घंटों बैठकर उस ग्रेट स्टोन फेस को देखा करता था। उसको ऐसा लगता था कि मानो उसकी तरह दिखने वाला इंसान कभी ना कभी उसे ज़रूर मिलेगा। तभी जो है एक बात चलता है सभी लोगों के बीच में कि गैदर गोल्ड नाम का एक व्यक्ति था जिसने कि उस घाटी को जो है छोड़ दिया था और चला गया था सी पोर्ट के पास, जहाँ पर वो जो है उसने अपना बिजनेस किया, मीन्स वो एक शॉपकीपर बना और उसका इतने ज़्यादा उसने पैसे कमाए कि अगर कोई इंसान उसके पैसे को गिनने बैठेगा तो उसको जो है लगभग सौ साल लग जाएंगे उसके पैसे को गिनते गिनते। तो सोच सकते हो आप वो कितना ज़्यादा अमीर हो गया था। अब सभी लोग के पास ये और ज़्यादा बात फैलता है कि वो जो है वापस आने वाला है इस घाटी में। मतलब यहाँ पर मैं घाटी कर रहा हूँ, मतलब कि घाटी में बसा हुआ उस गांव के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। तो सब लोग जो बोलते हैं कि वो आने वाला है तो सब इंतज़ार कर रहे होते हैं। सबको ऐसा लगता है कि हो सकता है कि उसका चेहरा इस ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखे। और ऐसा लोग इसलिए सोचे थे क्योंकि उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो गया था। सबको लगता है कि यही हो सकता है कि वो महान इंसान हो। सभी लोग को लगता कि हो सकता है इसका चेहरा उसकी तरह दिखे क्योंकि वो बहुत साल बाद भी आ रहा था। तभी एक दिन जो है वो देखते हैं कि घोड़े जो है वो कुछ मतलब सामान वो खींच कर ला रहे होते हैं, चार घोड़े रहते हैं और उसी पे गैदर गोल्ड भी रहता है। गैदर गोल्ड आता है तो सभी लोग भीड़ लगा के चले जाते हैं उसको देखने के लिए। सबको लगता है कि हो सकता है कि ये ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखे। अब जो है कुछ लोग कहते हैं कि अरे ये तो same to same great stone face की तरह दिख रहा है। अर्नेस्ट जो है वो देखता है, इस बात को सुनता है, वो भी आकर देखता है, तो उसको ऐसा नहीं लगता है कि ये ग्रेट स्टोन फेस की तरह हूबहू दिख रहा है। मतलब सभी लोग बस अंदाज़ा मार देते हैं कि यही है वो, लेकिन अर्नेस्ट को ऐसा फील आता है कि नहीं ये वो आदमी नहीं है। और इसीलिए जो अर्नेस्ट होता है वो अब भी इंतज़ार कर रहा होता है कि कब उस ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखने वाला इंसान जो है आएगा। यहाँ पर जो है फिर साल गुजर जाते हैं, अर्नेस्ट जो है वो धीरे धीरे और बड़ा हो जाता है। अर्नेस्ट जो है बहुत ही सिंपल लड़का रहता है, ठीक है ना, इस वजह से ज़्यादा लोग उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया करते थे। अर्नेस्ट जो था वो नेचर में जो है बहुत ही इंडस्ट्रियस हो गया था, एक काइंड और नेबरली था, मतलब कि बहुत मेहनती, दयालु और जो है दोस्ताना टाइप का था। लोग जो है उसको जब भी नोटिस करते थे हल्का फुल्का भी, तो वो देखते थे कि ये सिर्फ घंटों बैठकर उस ग्रेट स्टोन फेस को देखता रहता है। इस वजह से लोग बोलते थे कि ये जो है थोड़ा पागल है। अब जो इसके आगे बताया हुआ है कि जो अर्नेस्ट था उसने उस ग्रेट स्टोन फेस को अपना टीचर मान लिया था। अर्नेस्ट किसी से बात करता तो मतलब नहीं लगता, उसके बातों से पता चलता है कि वो कितना बुद्धिमान है। सभी लोग ये सोचते हैं कि आखिर अगर किसी बुक को भी आप पढ़ोगे तो उतना ज़्यादा आपके अंदर बुद्धिमत्ता नहीं आएगी, उतना भी आप बुद्धिमान नहीं होगे जितना कि अर्नेस्ट हो गया था, वो भी बिना टीचर के। लेकिन यहाँ पर तो अर्नेस्ट जो है टीचर किसको मानता था, तो अपने ग्रेट स्टोन फेस को मानता था। तो अर्नेस्ट जो था वो सभी लोग से बहुत बेहतर था, सभी लोग से अच्छा था और दयालु था और बुद्धिमान था। बुद्धिमान मतलब कि अच्छे नेचर में बहुत ज़्यादा बुद्धिमान था वहाँ पर।
अर्नेस्ट जो था अब भी इंतजार कर रहा था कि वो सिंपल साउल, मतलब वो साधारण सा लेकिन महान आत्मा जिसके बारे में मेरी माँ मुझसे कहा करती थी कि उसका, उससे बारे में एक कहानी जो है, वो इंसान कब आएगा। मतलब कि वो अब भी इंतज़ार कर रहा था कि आखिर वो इंसान कब आएगा यहाँ पर। अब जो व्यक्ति रहता है इसको लोगों ने बस मान लिया रहता है कि यही वो ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखता है, तो वो व्यक्ति भी अब मर चुका रहता है और वो रहता है मिस्टर गैदर गोल्ड। तो मिस्टर गैदर गोल्ड जो रहता है वो मरने से पहले पूरा गरीब होकर मरता है। इसे लोग बोलते हैं कि ये वो महान व्यक्ति नहीं हो सकता है क्योंकि इसने कोई महानता वाला काम ही नहीं किया। और लोग जो थे उनका यह मानना था कि जो ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखने वाला व्यक्ति होगा वो किसी न किसी तरीके से महान होगा, दयालु होगा और सिंपल होगा। तो लोगों ने मान लिया कि ये वो ग्रेट स्टोन फेस वाला व्यक्ति नहीं था। अब जो फिर लोगों में बात आती है कि वो जो दूसरा व्यक्ति जो कि इस घाटी से बाहर गया था वो एक सोल्जर बन गया। मीन्स पहला व्यक्ति मिस्टर गैदर गोल्ड थे, ये दूसरा व्यक्ति जो है ये एक सोल्जर बन गया। वो जो है बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ा है, अब जो है एक कमांडर बन चुका है। तो वो जो व्यक्ति था ये भी अब बहुत साल बाद आ रहा था क्योंकि ये भी बहुत बूढ़ा हो गया था। ये यहाँ पर आने लग गया तो लोग पहले ही सोचने लगे कि ये पक्का ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिखेगा क्योंकि ये बहुत महान काम भी किया हुआ है, मतलब सबका ये मानना हो गया। अब जो क्या था कि लोग जो है ग्रेट स्टोन फेस की तरफ देखना शुरू कर दिया, मतलब ये लोग मेनली ग्रेट स्टोन फेस की तरफ रोज़ नहीं देखा करते थे, लेकिन अब ये लोग देखना शुरू कर दिए कि वो जो व्यक्ति होगा वो भी सेम इसी तरह इसी तरह दिखेगा। इसका मतलब है कि वो लोग भी अब गेस लगाना शुरू कर दिए थे, ठीक है। अब जो है जैसे जैसे दिन पास आता था कि वो आने वाला है तो लोग जो है उसका वेलकम का तैयारी और ज़्यादा करने लग गए, ठीक है। वो जैसे ही आने वाला होता है तो उसके साथ जो है सोल्जर्स आते हैं जो कि फ्लैग लेकर आते हैं और थोड़ा आवाज़ करते हैं, मतलब आते हैं, ठीक है ना। उसको कोई बोलता है जैसे कि ब्लड एंड थंडर के नाम से, मतलब कि उसको जो है बैटल फील्ड में जब सोल्जर था तो उसको यही बोल कर बुलाया जाता था। तो इतना भीड़ हो जाता है कि अर्नेस्ट जो है वो उसको देख नहीं पाता है ठीक से, बस आवाज़ सुन पाता है लोगों का। तो वहाँ पर जो है वो आवाज़ सुनता है लोगों का, तो कुछ ये तभी उसमें से एक व्यक्ति बोलता है कि देखो ये एकदम ग्रेट स्टोन फेस की तरह दिख रहा है। तभी दूसरा व्यक्ति बोल रहा है सच में, इसी तरह का तीसरा व्यक्ति बोलता है अरे ये तो वही है, एकदम ग्रेट स्टोन फेस की तरह, कोई डाउट नहीं है, सेम टू सेम उसी की तरह दिख रहा है। अब अर्नेस्ट जो है थोड़ा मैनेज करता है कि ये सच में उसकी तरह दिख रहा है क्या। अर्नेस्ट जो है थोड़ा साइड से देखता है, फेस को मिलाता है कि क्या ये same to same great stone face के दिख रहा है, लेकिन जैसे ही वो मिलाता है तो बोलता है नहीं ये भी उसकी तरह नहीं दिख रहा है। मतलब कि ये जो ब्लड एंड थंडर था जो कि सोल्जर था उसको भी जब फेस मिलाता है तो बोलता है नहीं ये भी वैसा नहीं दिख रहा है। अब आप खुद सोचो, जो ये था अर्नेस्ट था वो घंटों बैठ के ग्रेट स्टोन फेस को देखता था, तो इसका ज़्यादा अच्छा आइडिया होगा कि आखिर वो दिखता कैसा है। और लोग का क्या था, वो जैसे ही देख रहे हैं कोई नया व्यक्ति आ रहा है तो बस ग्रेट स्टोन फेस को देखना शुरू कर दे रहे हैं। तो इसका मतलब लोग अच्छे से ये अंदाज़ नहीं लगा रहे थे, वो सिर्फ मान ले रहे थे कि यही है यही है सिर्फ। लेकिन ग्रेट स्टोन फेस का जो इसका सही से अंदाज़ किसका था, तो अर्नेस्ट का था। लेकिन जैसे ही अर्नेस्ट ने उसको देखा तो उसको लगा कि नहीं ये भी नहीं है ना। अर्नेस्ट बोला कि अब मुझे कितना और ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। तभी अर्नेस्ट का जो दिल रहता है वो बोलता है कि घबराओ मत, घबराओ मत, ग्रेट स्टोन फेस जैसा दिखने वाला व्यक्ति जरूर आएगा और वो पक्का आएगा, मीन्स उसका जो दिल रहता है वो तसल्ली दे रहा होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो लोग इसको भी मान लेते हैं कि ये भी ग्रेट स्टोन फेस है। उनका क्या है, वो लोग ठीक से कंपेयर भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन सबसे अच्छा देख सकते हो कि अर्नेस्ट रोज़ देखता है ग्रेट स्टोन फेस को, तो उसका अच्छा मतलब ये तजुर्बा है कि किस तरह से वो दिखेगा। तो ये था आपका पूरा इस पार्ट में, ठीक है। आशा करूँ आपको वीडियो समझ में आ गई हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करो। तो मिलते हैं इसके अगले वीडियो में।